तो देखो, सोशल स्टॉक एक्सचेंज वाला पार्ट हम लोग पहले पीटी में देख चुके हैं, यहाँ पे बस कुछ नया एडिशन जो रिसेंटली हुआ उसको देखना है बस। तो अभी रिसेंट एडिशन ये है कि जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है उसको अप्रूवल मिल गया सेबी की तरफ से कि वो स्टार्ट कर सकते हैं एक social stock exchange, right. So ये चीज़ पता होनी चाहिए। और ये जो सोशल स्टॉक एक्सचेंज है इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था कोई भी ऐसी सोशल एंटरप्राइज जो है जो कि सोशल इश्यूज़ के लिए काम करती है, like poverty eradication, hunger elimination, तो इस के जो सोशल वर्क है जिनके लिए काम करती है इस एंटरप्राइज वही रजिस्टर हो सकती है, राइट। तो यहाँ पे क्लियरली ये भी ले डाउन किया गया कौन सी एंटिटी नहीं रजिस्टर हो सकती एज अ सोशल एंटरप्राइज। तो यहाँ पे क्लियरली लिखा था कि कोई कॉरपोरेट फाउंडेशन है, कोई पॉलिटिकल या रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर कोई प्रोफेशनल ट्रेड एसोसिएशन या कोई हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, तो वो सब नहीं हो सकते अनटिल कोई affordable housing company specifically poor को टारगेट करती हुआ है तो बात अलग है। अदरवाइज अगर प्रॉफिट मोटिव से ये सब किया जा रहा है या फिर कुछ एफिलिएशन है किसी ऑर्गेनाइजेशन से, तो फिर आप नहीं रजिस्टर कर सकते हो अपने आप को इस सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे, राइट। तो याद रखना इसमें दो कैटेगरीज बनाई गई हैं कौन कौन रजिस्टर हो सकते हैं इस SSE पे, which is the social stock exchange. तो एक not for profit organisation और दूसरा फॉर प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइज, यानी अगर कोई एंटरप्राइज सोशल इम्पैक्ट का काम कर रही है बट प्रॉफिट ड्रिवन है तो वो भी रजिस्टर हो सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेट एम उसका सोशल इम्पैक्ट ही है, ठीक है। तो अभी नया जो अमेंडमेंट आया है या जो ये नया डेवलपमेंट हुआ है उससे हमें एक क्राइटेरिया मिला है कि सोशल एंटरप्राइज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा इस सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट होने का। तो नंबर याद रखना 67% का एक नंबर है जो कि आपको अक्रॉस डिफरेंट पैरामीटर्स रिपीट होता हुआ दिखेगा। सो पहला रेवेन्यू है तो उनका जो 67% रेवेन्यू है पिछले 3 साल का, वो जो सोशल एंटरप्राइज का जो हम लोगों ने क्राइटेरिया देखा था या एरिया ऑफ वर्क देखा था जहाँ पे पावर्टी एलिमिनेशन, हंगर एलिमिनेशन, ये सब चीज़ें देखी थी, तो अगर वो ऐसा कोई सोशल इम्पैक्ट का काम में उनका जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है तो उसको हम कंसीडर कर सकते हैं। दूसरा पैरामीटर है उसका एक्सपेंडिचर का, तो अगेन 67% जो नंबर है वो उसका लास्ट 3 ईयर्स का जो एवरेज एक्सपेंडिचर है that should be spend in eligible activities. और फिर उसका लास्ट पैरामीटर जो है वो है कस्टमर बेस, यानी इसके जो जिन लोगों को ये केटर कर रहा है या इनसे जो बेनिफिशरीज है उनमें 67% जो पॉपुलेशन है वो इन सोशल सेक्टर एरिया से आनी चाहिए, राइट। तो उसमें पुअर हो सकते हैं, मालनरिश चिल्ड्रन हो सकते हैं, तो ये क्राइटेरिया रहेगा इसमें। तो नंबर याद रखना 67% का सबके अक्रॉस देखने को मिलेगा आपको, राइट। आगे चलते हैं।
तो नेक्स्ट यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया अगेन आपको देखने को मिलेगा, जो not for profit organisation है और फॉर प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइज है, उनके बीच में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो अगर किसी not for profit organisation को लिस्ट होना है सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे, तो उन्हें रिक्वायर्ड होगा एक minimum annual reporting requirement required होगा, बट जो फॉर प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइज है उसको ऐसा कुछ रिक्वायर्ड नहीं है। नेक्स्ट मैकेनिज्म कैसे वो रेज कर सकते हैं, तो वो इंस्ट्रूमेंट इशू कर सकते हैं, जीरो कूपन प्रिंसिपल इंस्ट्रूमेंट, या फिर डोनेशन ले सकते हैं म्यूचुअल फंड स्कीम्स वगैरह से। सिमिलरली जो फॉर प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइज है वो इशू कर सकते हैं इक्विटी को, डेट इंस्ट्रूमेंट उठा सकते हैं, या फिर सेबी आगे फ्यूचर में कोई इंस्ट्रूमेंट बताता है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये एक थोड़ा पॉइंट ऑफ डिफरेंस है। अब ये जो सोशल स्टॉक एक्सचेंज है इसके ऊपर एक गवर्निंग काउंसिल रहेगी, तो जितने भी सोशल स्टॉक एक्सचेंज होंगे they shall be have to be required to have a social security enterprise governing council to have a oversight on its functioning. तो एक रेगुलेटर की तरह काम करेगा। सो ये पता होना चाहिए इसके बारे में। इतना ही था इसमें जाने लायक, बाकी सब चीज़ें हम लोगों ने पहले देखी हुई है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है इसमें future contracts on corporate bond indices. तो यहाँ पे दो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स आप देखते हो, एक तो फ्यूचर हो गया जो हम लोगों ने कई बार डिस्कस कर रखा है, और दूसरा कॉर्पोरेट बॉन्ड इंडिसेस, राइट। तो बॉन्ड इंडिसेस आपको अपने को पता है कि एक पैसिव इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी वैल्यू जो है वो किसी दूसरे इंस्ट्रूमेंट से ड्राइव होती है, राइट। यहाँ पे एक्टिव किसी का रोल नहीं होता। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आपको पता है लॉन्ग टर्म में हम एक एग्रीमेंट करते हैं कि सो एंड सो डेट पे मैं आपसे ये परचेज कर लूँगा, राइट। तो इसको हम फ्यूचर बोलते हैं। तो अभी सेबी ने अलाउ कर दिया है future contracts on the corporate bond indices rated AA+ and above. तो सेबी का मेन एम ये है कि हम जो बॉन्ड मार्केट है उसके अंदर लिक्विडिटी को बढ़ाएं, क्योंकि जैसे हम अलाउ कर देंगे कि कॉर्पोरेट इन इंडिसेस में पैसा लगा सकते हैं फ्यूचर वगैरह में, तो फिर ऑटोमेटिकली लिक्विडिटी आएगी इस एरिया के अंदर। तो इससे एक फ़ायदा कॉर्पोरेट्स को ये भी होगा कि कॉर्पोरेट्स के जो बॉन्ड है उसके अगेंस्ट उन्हें हेजिंग हो जाएगी। हेजिंग मतलब कि let's say अगर उनका प्राइस अच्छा नहीं रहा, आगे चल के जो बॉन्ड है उसके अगेंस्ट यील्ड उतना अच्छा नहीं मिल रहा है, तो उनके पास एक ऑप्शन रहेगा कि वो बाय कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं, राइट। क्योंकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में हमेशा ये वाला ऑप्शन रहता है। तो यही है इसमें जानने लायक, बस इतना याद रखना, future contracts on corporate bond indices SEBI ने अलाउ कर दिया। बाकी ये दोनों टर्म्स आपको पता ही है। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, which is credit default swap CDS। तो अभी सेबी ने अलाउ कर दिया ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड को कि वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप के अंदर। तो आपको ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड पता है, ये हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि ये बेसिकली कोई एक प्राइवेट पूल्ड इन्वेस्टमेंट फंड है जो किसी कंपनी के अंदर या स्टार्टअप के अंदर या फिर किसी शॉर्ट टर्म कोई फंड है उसके अंदर ये लोग पैसा लगाते हैं। तो अब ये कॉर्पोरेट डिफॉल्ट फंड स्वैप क्या होता है ये हमारे लिए जानना ज़रूरी है। तो देखो यहाँ पे let's say कोई पर्सन है एक, उसका सिबिल स्कोर बहुत ख़राब है, ठीक है, कि उसको अगर नॉर्मली बैंक में जाता तो उसको कोई पैसा नहीं देता, तो ये बैंक को अप्रोच करता है, ये बैंक है, ठीक है, ये रुपये वाला बैंक है अपना, ये भाई इसके पास गया, इसको बोला मुझे लोन चाहिए, बैंक ने उसका सिबिल स्कोर देखा, बोला घटिया है तुम्हारा तो स्कोर, तुम्हें लोन नहीं मिलेगा, तुम जाओ। अब इस पिक्चर के अंदर एक तीसरी एंटिटी आ जाती है जिसका हम बोल सकते हैं, let's say इस केस में कोई ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है या फिर कोई इंश्योरेंस कंपनी हो सकती है। अब वो क्या करती है, वो पिक्चर में आती है और बैंक को बोलती है कि बैंक तुम इसको लोन दे दो और जो इसने तुमसे जो लोन लिया है, जो क्रेडिट लिया है, उसके ऊपर इंश्योरेंस मैं दे दूंगा कि अगर ये डिफ़ॉल्ट कर गया तो फिर पैसा जो है मैं पे करूँगा तुमको, ठीक है, इन केस डिफ़ॉल्ट हो गया तो। इस पर्सन के लिए विन विन सिचुएशन है कि इसको पैसा मिल गया, बैंक के लिए ये सिचुएशन हो गई कि अब वो पैसा दे सकता है, पैसा अगर चुकाया है इन्हें या जो इंटरेस्ट और जो प्रिंसिपल था वो चुकाया तो बैंक के लिए इनकम जनरेट हो जाएगा, राइट। लेकिन अगर वो फेल हो गया तो मेरे पास इंश्योरेंस कंपनी मुझे देने को बैठी है, जो ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है ये मेरे को पैसे देने को बैठा हुआ है क्योंकि इसने गारंटी किया हुआ है। तो अब इस एंटिटी में हमें बैंक और ये पर्सन ए का फ़ायदा समझ में आ गया, लेकिन ये जो इंश्योरेंस कंपनी है इसको क्या फ़ायदा हो रहा है इस पूरे ट्रांजैक्शन में? तो इस ट्रांजैक्शन में इसको फ़ायदा ऐसे हो रहा है कि ये बैंक को बोलता है कि ठीक है, मैं तुम्हें गारंटी दे रहा हूँ कि ये पर्सन लोन पे कर देगा और इससे तुम्हें लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट और प्रिंसिपल आता रहेगा, तो तुम्हारे फ़ायदा हो जाएगा और तुम्हें क्रेडिट गारंटी भी मिल रही है। तो तुम ऐसा करो, तुम मुझे थोड़ा सा फ़ी दो, क्योंकि ये पूरा ऑपरेशन हो रहा है जहाँ पे मैं गारंटी प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो बैंक तुम मुझे फ़ी दो इस डील के बदले, ठीक है। तो बैंक इसको फ़ी दे देता है इसके बदले। सो ये सबके लिए एक विन विन है। इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर विन विन है इसलिए इस सिचुएशन में कि उसे एक तो फ़ी मिल गई, इन केस अगर वो डिफ़ॉल्ट कर गया, ऐसा तो है नहीं कि सब लोग डिफ़ॉल्ट करेंगे, तो अगर करता है तो वहाँ पे उसको देना पड़ेगा, अदरवाइज़ फ़ी जो है वो मिल जाएगी इंश्योरेंस कंपनी को, ठीक है। तो that's how this entire thing works. तो I hope clear हो गया होगा ये वाला क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप वाला। तो इसमें बेसिकली सेबी ने अलाउ कर दिया कि ये जो AIF है ये पार्टिसिपेट कर सकते हैं ऐसे फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स में जिसके अंदर जो इन्वेस्टर है वो अपना जो क्रेडिट रिस्क है वो स्वैप कर सकते हैं इन्वेस्टर्स के साथ। तो यही है credit default swap. I hope clear हो गया होगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है AT1 bonds. तो अभी येस बैंक जो था उसके केस में ये बहुत न्यूज़ में था और दो बार न्यूज़ में था because पहले ये येस बैंक के जो AT1 bonds हैं इसको कैंसिल कर दिया था। अब RBI और जो जिन बैंक्स ने इसका टेक ओवर किया था उन लोगों ने कैंसिल कर दिया था। लेकिन बाद में क्या हुआ, बॉम्बे हाई कोर्ट का ऑर्डर आया, उसमें बोला ये AT1 bond जो है ये देने की ज़रूरत है, मतलब इसको रिपे करने की ज़रूरत है। तो अब AT1 bonds होते क्या हैं, ये एक परपेचुअल बॉन्ड्स होते हैं जिनका जनरली मैच्योरिटी पीरियड 100 ईयर्स का होता है, मतलब लॉन्ग टर्म मैच्योरिटी है कि बहुत लंबे समय के बाद मैच्योर होंगे, और इसके अंदर बहुत ज़्यादा हायर रेट मिलता है, ठीक है, इंटरेस्ट का। अब आपको पता है इकोनॉमिक्स का बेसिक लॉ है, हायर रेट है तो हायर रिस्क भी होता है, दोनों साथ में ये करण अर्जुन टाइप के हैं, दोनों साथ में ही आते हैं, ठीक है। तो ये सिचुएशन इस केस में भी होती है। तो इस केस में रिस्क कैसे होता है, तो ये AT1 bond जो होते हैं, बैंक डिनाई कर सकता है कि इसके ऊपर इंटरेस्ट पे करना if the capital adequacy ratio falls below certain percentage. कि अगर बैंक का जो फाइनेंशियल स्थिति है या फाइनेंशियल कंडीशन है वो अच्छी नहीं है तो AT1 bonds को जो इंटरेस्ट पेमेंट था वो डिनाई कर सकता है उसके बॉन्ड होल्डर्स को, राइट। तो इसलिए ये रिस्क है और इसीलिए इसमें इंटरेस्ट भी आई है कि जब तक दे रहा है तब तक दे रहा है, जब नहीं दे रहा तो फिर नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये चीज़ था और येस बैंक के केस में ये चीज़ पॉपुलराइज थी, तो ये इसलिए पता होना चाहिए। तो इतना ही है काम का, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। तो ETF हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, जब हम लोग भारत ETF के बारे में बात कर रहे थे तो आप लोगों को पता है ये इंडिया के PSUs का एक ETF बनाकर गवर्नमेंट बेच रही थी। अब ये जो गोल्ड ETF है ये बेसिकली जो गोल्ड का जो प्राइस है उसी के इंडेक्सेस पे अपना जो वैल्यू है ये डिराइव करता है, यानी ये भी एक पैसिव इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट है। यानी आप डायरेक्टली गोल्ड नहीं खरीद रहे हो, गोल्ड से डिराइव करने वाला एक इंस्ट्रूमेंट आप खरीद रहे हो अपनी वैल्यू, राइट। तो जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस जाएगा ऊपर, इस गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड का जो प्राइस है वो भी ऊपर जाएगा, राइट। इससे ज़्यादा इसमें कुछ जाने लायक नहीं, आगे चलते हैं। Next is American depository receipt and global depository receipt. तो ये दोनों जो कॉन्सेप्ट है ये आपने इकोनॉमी के अंदर पढ़ा ही होगा। तो डिपॉजिटरी रिसीट के अंदर हम या हमारी कोई जो डोमेस्टिक कंपनी है वो इंडिया से बाहर जाके किसी और स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर पैसा उठाती है, राइट। सो इसे डिपॉजिटरी रिसीट बोलते हैं। तो जब इसके आगे एडजेक्टिव अमेरिकन लग जाता है या फिर ग्लोबल लग जाता है तो आप समझ ही सकते हो अमेरिकन में कि वो अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज से या अमेरिकन कंपनी से पैसा उठा रही है, और ग्लोबल के अंदर वो जनरली यूरोप से पैसा उठाती है, तब हम उसे ग्लोबल GDR बोलते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है, तो याद रखना इंडिया की कंपनीज बाहर जाके फॉरेन करेंसी के अंदर पैसा उठा सकती है। तो this is the depository receipt. आगे चलते हैं। Next is follow on public offer. तो आपको पता है अडानी का एक बहुत ही फेमस FPO आया था, फिर वो कैंसिल हो गया था हिंडनबर्ग रिपोर्ट के दौरान। कैंसिल इन the sense कि अडानी ने खुद ने कैंसिल कर दिया था, बट बहुत इश्यू हुआ जिसकी वजह से अभी भी सेबी की जांच चल रही है उस FPO offer में। तो इसलिए FPO पता होना चाहिए हमें। तो आप लोगों ने IPO तो बहुत सुने होंगे, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, वो आते ही रहते हैं कंपनी के, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। प्राइमरी मार्केट में कह सकते हैं वो आता है और फिर वो सेकेंडरी मार्केट में चला जाता है once they start trading, right. अब FPO क्या होता है कि ऑलरेडी कंपनी का लिस्ट हो चुका है IPO market के अंदर, राइट। उसके शेयर जो है सेकेंडरी मार्केट में आ चुके हैं, ट्रेड कर रहे हैं। उसके बाद अगर कंपनी नया कोई ऑफर है शेयर्स का वो पब्लिक के लिए निकालती है, तो उसे हम फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर बोलते हैं। तो यहाँ पे दो सिचुएशन हो सकती है, या तो जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं उन्हीं का जो शेयर साइज़ है उसको हम डाइल्यूट कर दें, ठीक है, जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं उन्हीं के शेयर हम डाइल्यूट कर दें, या दूसरा फॉर्म होता है कि हम ऑल टुगेदर नए शेयर्स उठाएं, राइट। तो इसे नॉन डाइल्यूटिव एफपीओ और डाइल्यूटिव एफपीओ बोलेंगे। ये डिफरेंस होता है दोनों के बीच में। I hope clear हो गया होगा। तो ये याद रखना एफपीओ के बारे में। आगे चलते हैं, नेक्स्ट is external sector. तो ये आर्टिकल भी पूरा हम लोगों ने पढ़ रखा है पिछले पीटी में, जहाँ पे WTO के हम लोगों ने फिशरीज जो सब्सिडी थी उसके ऊपर डिस्कस किया था। तो आपको याद ही होगा कीवर्ड्स जो इलीगल, अनरिपोर्टेड, अनरेगुलेटेड फिशिंग के ऊपर प्रोहिबिशन लगाना सब्सिडीज़ के ऊपर, फिर ऐसे सब्सिडीज़ जो कि फिशिंग प्रमोट कर रहे हैं of the over fish stocks, तो उसके ऊपर भी प्रोहिबिशन लगाना है। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली थी। ये WTO की जो 12th ministerial conference हुई थी जिनेवा स्विट्जरलैंड में, वहाँ ये सब डिस्कशन हुआ था और ये हम लोगों ने पहले डिस्कस कर रखा है। अभी न्यूज़ में इसलिए because Switzerland ने अभी फॉर्मली अप्रूव किया है इन सब एग्रीमेंट जो हुए हैं WTO के अंदर, इनके ऊपर एग्रीमेंट दिया, इसलिए ये न्यूज़ में आया है। बाकी इसका और ज़्यादा हमारे लिए रेलेवेंस है नहीं। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो कुछ की टर्म्स देख लेते हैं related to the external sector. तो पहला इसमें बोर्ड ऑफ ट्रेड। तो ये बोर्ड ऑफ ट्रेड है, ये 2019 में बनाया गया था by merging the Council for Trade Development and Promotion with the Board of Trade. इसको मर्ज करके ये बोर्ड ऑफ ट्रेड जो है फाइनली बना था। और इसके मेंबर्स जो हैं वो गवर्नमेंट से और प्राइवेट सेक्टर से दोनों तरफ से आते हैं। और गवर्नमेंट की बात करें तो उसमें स्टेट, यूटी और जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स है वो रहेंगे। प्राइवेट से फिर बहुत सारे सेक्टर स्पेसिफिक जो लोग हैं प्रोफेशनल्स वो इसका पार्ट बनते हैं, राइट। और इसका बेसिक एम ये है कि ये गवर्नमेंट को एडवाइस करता है on matters related to foreign trade policy. तो इतना ही है इसका ऑब्जेक्टिव। आगे चलते हैं नेक्स्ट, एक one word fact, one line fact है ये कि यूएस जो है it became the India's top trading partner. तो 2021-22 के अंदर US remained the top India's trading partner surpassing China. उसके बाद जो थर्ड नंबर है वो यूएई का आता है, उसके बाद सऊदी अरेबिया, इराक और सिंगापुर का नंबर आता है। तो याद रखना यूएस, चाइना और फिर यूएई, ये टॉप 3 इंडिया के ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं। आगे चलते हैं, next is open access movement. तो ओपन एक्सेस मूवमेंट में बेसिकली कोई भी ऑनलाइन पब्लिकेशन है, जैसे ही वो ऑनलाइन उसे पब्लिश किया जाता है वो फ्री ऑफ चार्ज और फ्री ऑफ मोस्ट कॉपीराइट और लाइसेंसिंग रेस्ट्रिक्शन के उसे यूज़ किया जा सकता है, राइट। ये ओपन एक्सेस मूवमेंट कहलाता है और बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको इफेक्ट में लाया है बाय the convention या initiative like the Budapest Open Initiative और Berlin Declaration on Open Access to Knowledge. तो याद रखना ये Budapest Open Access Initiative, Berlin Declaration, ये सब ओपन एक्सेस मूवमेंट से रिलेटेड है और ऑनलाइन पब्लिकेशन के फ्री यूज़ की ये बात करते हैं, ठीक है। इनफैक्ट यूनेस्को ने भी सपोर्ट किया इसका यूज़।
तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं, एक इम्पॉर्टेंट टर्म आई है नई, रिवर्स फ्लिपिंग। तो इकोनॉमिक सर्वे ने ये टर्म फ्लिपिंग को इस्तेमाल किया था स्टार्टअप्स के रिस्पेक्ट में। तो स्टार्टअप्स बेसिकली क्या हो रहा था, let's say for example Flipkart ले लो, फ्लिपकार्ट सही नहीं रहेगा, वो तो ऑलरेडी फॉरेन कंपनी ही थी। आप कोई और एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, कोई XYZ startup ले लो। तो क्या हो रहा था, जैसे XYZ startup थोड़ा सा अच्छा करता था, कोई बाहर से फॉरेन कंपनी आती थी और उसमें स्टेक खरीद लेती थी। तो जनरली आप देख सकते हो कि ये एक सिनेरियो रहता था जहाँ पे रेजिडेंट होते थे शेयर होल्डर, पहले डोमेस्टिक शेयर होल्डर होते थे और थोड़ा बहुत उसमें शेयर जो है नॉन रेजिडेंट शेयर होल्डर्स का होता था। लेकिन फिर क्या होता था, एक फॉरेन कंपनी आती थी, वो पूरे इंडियन कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसको खरीद लेती थी। तो इनडायरेक्टली वो जो कंपनी जो कि इंडिया में लिस्टेड थी, अब वो इनडायरेक्टली एक फॉरेन कंपनी की सब्सिडरी बन गई है, यानी जो प्रॉफिट वगैरह जो अक्रू होगा उस कंपनी से, अब वो इंडिया से बाहर जाएगा। तो इसे फ्लिपिंग बोल रहे थे हम लोग, राइट। तो अब हम एक नया सिनेरियो देख रहे हैं जहाँ पे या बहुत सारी इंडियन कंपनीज जो है वो बाहर जाके दूसरी कंपनीज को खरीद रही है, या हमारे स्टार्टअप जो है बाहर जाके दूसरे कंपनीज को खरीद रहे हैं। तो इंडिया की ओनरशिप बन रही है उन कंपनीज के अंदर जो बाहर लोकेटेड है। सो इस टर्म के लिए रिवर्स फ्लिपिंग इस्तेमाल किया गया टर्म, राइट। तो आपको पता ही है रिलायंस वगैरह जो है बाहर जाके बहुत सारी कंपनीज खरीद रहे हैं अलग अलग सेक्टर्स के अंदर। तो वो एक रिवर्स फ्लिपिंग का एग्जाम्पल हो सकता है कि यहाँ रहते रहते हम लोग बाहर जो कंपनीज है उनको खरीद रहे हैं। या इसमें एक एग्जाम्पल आप उसका ले सकते हो टाटा का, तो उन्होंने जैगुआर लैंड रोवर है उसको खरीद लिया, तो वो भी एक एग्जाम्पल हो सकता है। तो this is reverse flipping. आगे चलते हैं, नेक्स्ट is angel tax. तो गवर्नमेंट ने प्रपोज किया है कि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको हम लोग एम्बिट में लाएं इस एंजल टैक्स के, राइट, जो कि अभी तक केवल इंडियन रेजिडेंट को मिल रहा था। तो ये एंजल टैक्स 2012 में कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया था और ये कॉन्सेप्ट जो है स्टार्टअप्स के रिस्पेक्ट में पॉपुलर हुआ था। तो जनरली क्या होता है, देखो स्टार्टअप्स के पास ज़्यादा कुछ एसेट वगैरह तो होते नहीं और उनके पास बस एक आइडिया होता है, उस आइडिया के बेसिस पे लोग उनमें पैसा लगाने को रेडी हो जाते हैं। तो जनरली आपको ये चीज़ खरीदते हो तो उसके इक्विवेलेंट आपको वैल्यू मिलनी चाहिए, तभी उसे हम एक फेयर ट्रेड बोलेंगे या एक फेयर मार्केट वैल्यू बोलेंगे, अदरवाइज तो वो अनफेयर हो सकता है, राइट। तो कई बार ये जो एंजल टैक्स के अंडर जो रिलैक्सेशन मिला हुआ, कई बार उसके चक्कर में इनको इनकम टैक्स है उससे नोटिस आ जाता था कि आप मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह में इन्वॉल्व हो रहे हो, क्योंकि जो स्टार्टअप्स हैं उनके पास ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जिसके बदले उन्हें इतना पैसा दिया जाए, राइट। क्योंकि एंजल टैक्स एक अपॉर्चुनिटी हम लोग बोल सकते हैं, अपॉर्चुनिटी मानकर जो इन्वेस्टर है वो पैसा लगा रहा है उसके अंदर। तो इसलिए इन लोगों को बचाने के लिए जो ऐसे वेंचर कैपिटलिस्ट हैं या जो फिलंथ्रोपिस्ट है जो इन स्टार्टअप्स के अंदर पैसा लगा रहे हैं, उनको बचाने के लिए और स्टार्टअप्स का ग्रोथ प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट जो है ये एंजल टैक्स का प्रोविज़न लाई थी और इसके अंदर इन्हें एग्जेम्पशन दिया था under the income tax norm. तो ये चीज़ पता होनी चाहिए। अभी जो एम्बिट है इस एंजल टैक्स का, ये फॉरेन इन्वेस्टर्स को भी एक्सपेंड करने की बात करिए गवर्नमेंट। तो ये था एंजल टैक्स, इस वजह से न्यूज़ में था, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है स्विफ्ट सिस्टम। तो आप लोगों ने कई बार रशिया के रेस्पेक्ट में सुना है कि रशिया को स्विफ्ट सिस्टम से बाहर कर दिया। तो स्विफ्ट जो है वो उसका फुल फॉर्म है society for world wide inter bank financial telecommunication, SWIFT इसका शॉर्ट फॉर्म बनेगा। तो ये एक बेसिकली कम्युनिकेशन सिस्टम है बिटवीन इंटरनेशनल बैंक्स। इसके थ्रू कोई भी जो ट्रांजैक्शन होती है वो दूसरे बैंक को कम्युनिकेट की जाती है एक सिक्योर्ड तरीके से। तो ये जो society for world inter bank financial telecommunication है, ये ग्लोबल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है और ये बैंक्स के बीच में जो कि आपस में डायरेक्टली इंटरकनेक्टेड भी नहीं हो, ठीक है, उनके बीच में भी ये एक कनेक्शन जो एस्टेब्लिश करती है वाया इंटरमीडियरीज। तो इसीलिए ये चीज़ सभी बैंक्स वगैरह के लिए इम्पोर्टेंट है। इनफैक्ट हमारे इंडिया के अंदर भी जब नीरव मोदी वाला स्कैम वगैरह हुए थे तब ये स्विफ्ट का काफ़ी न्यूज़ में था और आरबीआई की तरफ से बैंक्स को डायरेक्शन थे कि आप ये जो स्विफ्ट सिस्टम है इसको डिप्लॉय करो, राइट। और अभी रशिया को इस सिस्टम से बाहर निकाल दिया था, तो रशिया ने अपना एक नया सिस्टम बनाया which is the system for transfer of financial messages SPFS। तो इसमें वो इंडिया को बोल रहा था रशिया कि आप भी इस सिस्टम में अंदर आ जाइए। तो याद रखना ये वाला एक ऑल्टरनेट सिस्टम है जो रशिया ने डेवलप किया है। आगे चलते हैं। Next is export import bank of India, Exim bank. तो इसका हेडक्वार्टर जो है मुंबई में है। इसको एस्टैब्लिश किया गया था इन 1982 as a specialised export credit agency for India और इसे एक्ट के थ्रू बनाया गया था 1981 में। सो इसलिए एक स्टैट्यूटरी बॉडी की तरह वर्क करता है ये। और इसके अंदर तो पूरी तरीके से गवर्नमेंट की ओनरशिप है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको होली ओन करता है and this is regulated by the RBI। तो नाम से पता लग रहा है जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट या हमारी कंट्री में लार्जली जो एक्सपोर्ट से ओरिएंटेड MSMEs हैं या जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको ये क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। इनफैक्ट इंडिया से जो सामान खरीद रहे हैं उनको भी ये लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो मेजर एम यही है कि जो एक्सपोर्ट जो लोग काम कर रहे हैं उनको प्रमोट किया जाए, राइट। तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने अनाउंस किया है setting up of subsidiary of Exim Bank at the GIFT City. तो आप जानते हो ये गिफ्ट सिटी में इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस कंट्रोल जो अथॉरिटी है वो भी वही गिफ्ट सिटी में ही लोकेटेड है, तो ये पता होना चाहिए। आगे चलते हैं। तो ये कोई काम का नहीं है, ये हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स, ये यूएस का जो चेंबर ऑफ कॉमर्स है वो निकालता है, हमारे लिए काम का नहीं ज़्यादा इसलिए। नेक्स्ट चलते हैं लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट। तो इसमें e-Shram Portal है। e-Shram Portal आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने इसे डिप्लॉय किया है ऐसे लोगों के लिए जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं और कवर्ड नहीं है under the EPFO and ESIC। तो याद रखना इन सेक्टर्स के अंडर जो कवर्ड नहीं है उनके लिए ये e-Shram Portal बनाया गया था बाय मिनिस्ट्री ऑफ लेबर। तो मेजर एम यही था ऐसे लोग जो कि हर तरह के सोशल सेफ्टी नेट से अछूते रहते हैं या जो उसके अंदर कवर्ड नहीं होते हैं उनके लिए कुछ किया जाए। तो इसमें डाटाबेस रहेगा, जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर है, माइग्रेंट वर्कर है या इन जनरल जितने भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर लोग हैं वो अपने आप को यहाँ पे आके रजिस्टर करा सकते हैं, राइट।
तो इसके जो भी डेटा, जो डेटाबेस जनरेट होगा उसको फिर आगे मिनिस्ट्रीज़ के साथ, बोर्ड्स के साथ, एजेंसीज के साथ शेयर किया जाएगा, ताकि उसके बेसिस के ऊपर वो कुछ बेनिफिट जो है वो इनको प्रोवाइड करा सके, राइट। तो अगर e-Shram Portal के अंदर आपको रजिस्टर कराना है तो आप डायरेक्टली इस पोर्टल पे आ सकते हो, या फिर और भी कई तरीके हैं, आप उमंग मोबाइल ऐप में जा सकते हो, वहाँ से रजिस्टर करा सकते हो, या फिर जो सेवा केंद्र हैं या कॉमन सर्विस सेंटर्स होते हैं वहाँ पे जाके आप अपने आप को रजिस्टर करा सकते हो इस e-Shram Portal के अंदर। फिर once you have enrolled under this e-Shram portal, आपका जो डाटा है वो लिंक किया जाएगा आपके मोबाइल नंबर से, मोबाइल नंबर से आपके आधार नंबर से, और करस्पॉन्डिंगली आपका अकाउंट नंबर भी जो है वो इससे लिंक्ड हो जाएगा। तो अकाउंट नंबर लिंक करने का एम यही है कि अगर गवर्नमेंट को कभी कोविड जैसा कोई क्राइसिस हो जाता है या इन जनरल कोई ऐसा लगता है कि इनको सपोर्ट की ज़रूरत है अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को, तो गवर्नमेंट डायरेक्टली फंड पहुंचा सकती है DBT के थ्रू, राइट, आपके अकाउंट में। तो ये चीज़ है। नेक्स्ट, ये जो आपका डाटा है जो आपने प्रोवाइड किया है, इसके थ्रू आपको नेशनल करियर सर्विस पोर्टल के ऊपर भी आपका जो डाटा है वो प्रेजेंट किया जाएगा, ताकि आप प्रोबेबल एम्प्लॉयर से मिल सको, राइट, या वो आपको कांटेक्ट कर सके। तो ये एडवांटेजेस हैं, डबल एडवांटेजेस कह सकते हो। इसके अलावा आपको एक UAN number मिलेगा, which is the universal account number. ये 12 डिजिट का एक यूनिक नंबर होगा, जो कि जो भी कोई रजिस्टर करेगा अपने आप को e-Shram Portal पे, उसको ये एक कार्ड टाइप में मिलेगा, राइट, ये e-Shram कार्ड, और ये आपका डिजी लॉकर के अंदर भी आपको अवेलेबल रहेगा, तो ये भी पता होना चाहिए। तो याद रखना, जितने भी लोग इस e-Shram Portal के ऊपर रजिस्टर करते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, और इसके अंदर एक 2 लाख रुपीज़ का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस बन रहा है। तो हमारे पास एक एग्जिस्टिंग स्कीम है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना PMSBY। इसके अंदर 2 लाख का इंश्योरेंस जो है, जितने भी रजिस्टर्ड अनऑर्गेनाइज वर्कर्स है उसको इसके अंदर बेनिफिट मिलेगा, राइट, 2 लाख रुपए तक का। तो ये वाला जो बेनिफिट है ये ऐसे लोगों को अवेलेबल रहेगा जिनकी एज 18 से 59 ईयर्स है, याद रखना। तो ये जो e-Shram Portal है इसके ऊपर अगर आप 16 ईयर्स से अबव हो तो भी आप रजिस्टर कर सकते हो, लेकिन बीमा आपको तभी मिलेगा जब आपकी एज 18 से ऊपर होगी, क्योंकि ओरिजिनली जो बीमा स्कीम था उसके अंदर यही प्रोविजन चल रहे थे, राइट। सो ये याद रखना, e-Shram Portal में रजिस्टर करने की एज जो है वो 16 से 59 है, लेकिन जो इंश्योरेंस मिल रहा है वो 18 से 59 वालों को ही मिल रहा है, तो याद रखना। और दूसरा, इस इंश्योरेंस से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि इसमें पहले साल का जो प्रीमियम वो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर देगी, बाद में फिर हर साल इसमें प्रीमियम पे करना पड़ता है, तो वो जो भी अकाउंट होल्डर है या जो श्रम कार्ड होल्डर है उसे अपना प्रीमियम है वो खुद पे करना पड़ेगा, राइट। तो ये पता होना चाहिए, ठीक है। फिर आगे चलते हैं।
तो नेक्स्ट is ILO। तो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। 1919 के अंदर इसको एस्टैब्लिश किया था हम लोगों ने और ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स के थ्रू इसे एस्टैब्लिश किया गया था। तो 1946 में जब यूएन बन चुका था उसके बाद ये उसकी स्पेशलाइज्ड एजेंसी बनी, ऑल्दो यूएन से ये पुरानी एजेंसी है। तो ये एक ट्राइपार्टाइट ऑर्गेनाइजेशन है। ट्राइपार्टाइट इन the sense कि यहाँ पे तीन पार्टीज़ हैं, एक है गवर्नमेंट, दूसरा प्राइवेट सेक्टर और तीसरा है जो वर्कर्स। तो इसलिए ट्राइपार्टाइट ऑर्गेनाइजेशन है। और इसने अभी एक रिपोर्ट निकाला था जिसमें इसने बताया कि जो नंबर ऑफ वर्क आवर्स है they have reduced globally, और इसका सबसे वर्स्ट इम्पैक्ट जो है जो इनफॉर्मल वुमेन वर्कर्स थे उन पे पड़ा है, राइट। तो उनके जो वेजेस थे वो कम हो गए। तो अब इससे एक रिलेटेड न्यूज़ हमें पता होना चाहिए, जनरल फैक्ट। इसके एक 8 फाउंडेशनल कन्वेंशन है ILO के, जो भी कंट्री इसमें ज्वाइन करते हैं उन्हें ये एक्सपेक्टेड है कि उनसे ये 8 फंडामेंटल जो कन्वेंशन है इनको फुलफिल करे। तो इंडिया ने 8 में से 6 जो है उसमें साइन कर रखा है, रेटिफाई कर रखा है, बट 2 जो है ये हम लोगों ने साइन और रेटिफाई जो है वो नहीं कर रखे। तो वो 2 पता होने चाहिए क्या है। एक तो है freedom of association of protection right to organise convention, दूसरा है right to organise collective bargaining convention. तो दोनों जो ये प्रोविज़न है ये कहीं ना कहीं ट्रेड यूनियन से रिलेट करते हैं और गवर्नमेंट ने इनको साइन या रेटिफाई नहीं कर रखा है, तो ये पता रहना चाहिए। बाकी जो प्रोविजन देखोगे आपको नाम से ही पता लग जाएगा कि ये तो डेफिनेटली कर रखे होंगे। जैसे है मिनिमम एज कन्वेंशन, तो ये बेसिकली चाइल्ड लेबर को प्रिवेंट करता है। वैसे फोर्स लेबर के लिए एक और कन्वेंशन है इसी के अंडर सेपरेट, तो वो पता होना चाहिए। फिर है worst form of child labour convention, तो ये भी हम लोगों ने साइन और रेटिफाई कर रखा है। इक्वल रिन्यूमरेशन कन्वेंशन, फिर है डिस्क्रिमिनेशन कन्वेंशन 1958, और lastly abolition of forced labour convention. तो ये सारी जो इससे करस्पॉन्डिंग जो एक्ट है हमारे लेजिस्लेचर के अंदर है और आप लोगों ने डेफिनेटली पढ़े ही होंगे, राइट। तो आप इजीली फिगर आउट कर सकते हो। बस ये याद रखना 2 जो है फाउंडेशनल एग्रीमेंट वो नहीं साइन किए हैं। तो आगे चलते हैं। बाकी 4 गवर्नेंस प्रायोरिटी कन्वेंशन भी है बट वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सो हम आगे चलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे। तो अभी जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है जो कि ministry of statistics and programme implementation के अंडर आता है, उसने रिलीज़ किया है 5th periodic labour force survey, जो कि कवर कर रहा है जुलाई 2021 से जून 2022 तक। तो इसलिए रिपोर्ट थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो पहले ये देख लेते हैं ये जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे है ये क्या क्राइटेरिया रहता है उसके अंदर, कि कैसे मेजर किए जाते हैं ये सब चीज़ें। तो ये पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो है 2017 में लॉन्च किया गया था और 2 ऑब्जेक्टिव थे इसके ब्रॉडली। पहला, एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर्स जो है शॉर्ट टर्म पीरियड के अंदर हमें पता लगाने in urban areas only, right, with current weekly status. तो करंट वीकली स्टेटस मतलब क्या आपने पिछले 7 दिनों में क्या काम किया है, क्या पिछले 7 दिनों में आप एम्प्लॉयड थे कि नहीं थे, तो वो इससे पता लगता है।
नेक्स्ट जो सेकंड पैरामीटर था इसके अंदर वो था to estimate employment unemployment indicators in usual status in both rural and urban areas annually. So ये याद रखना, जो रूरल और अर्बन एरियाज जब हम इंक्लूड कर रहे हैं तो वहाँ पे ही हम यूजुअल स्टेटस देख रहे हैं। यूजुअल स्टेटस मतलब कि पिछले 365 डेज में आप एम्प्लॉयड थे कि नहीं थे, this is usual status. तो ये चीज़ याद रखना। और इसमें एक और दो और टर्म्स है, प्रिंसिपल एक्टिविटी और सब्सिडरी इकोनॉमिक एक्टिविटी अवेलेबिलिटी। ये चीज़ याद रखना इसके अंदर कि प्रिंसिपल एक्टिविटी वो एक्टिविटी है जो जिससे आप प्राइमरीली जो है अर्न कर रहे थे, राइट। तो पिछले 365 डेज़ के अंदर सबसे ज़्यादा जो आपने काम किया है उसको हम प्रिंसिपल एक्टिविटी कंसीडर करेंगे। उसके अलावा भी अगर आप किसी एक्टिविटी में एंगेज थे तो उसे हम सब्सिडरी इकोनॉमिक एक्टिविटी स्टेटस देंगे। तो ये याद रखना। I hope ये कीवर्ड्स में क्लैरिटी होगी। अब आगे चलते हैं, ये की इंडिकेटर्स देखते हैं कि कैसे डिटरमाइन किए जाते हैं। तो पहला है LFPR, labour force participation ratio. तो यहाँ पे ऐसे लोग जो कि एम्प्लॉयड हैं और ऐसे लोग जो कि अनएम्प्लॉयड है बट कुछ काम करना चाहते हैं, who are willing to work, right. So ये विलिंग टू वर्क वाला जो पार्ट है ये याद रखना। ऐसे लोगों को हम लोग टोटल जो पॉपुलेशन है उसे डिवाइड करके लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट निकालते हैं। तो ये चीज़ याद रखना, विलिंग लोग ही हम इसमें इंक्लूड करते हैं। अगर ये नंबर कम आता है तो इसका मतलब है कि लोग काम ही नहीं करना चाहते, they are unwilling to do the work, ठीक है। नेक्स्ट WPR है। WPR जो वर्किंग पॉपुलेशन रेशियो है, तो ये सिंपल है, आपको भी इजीली फिगर आउट कर सकते हो। जो लोग एम्प्लॉयबल है upon total number of population, तो उससे हमें ये WPR निकल जाता है। नेक्स्ट है UR which is unemployment rate. Again ये भी सिंपल है, number of unemployed person upon जो टोटल पॉपुलेशन है हमारे पास, जिसमें employed person plus unemployed person आ जाएंगे, वो रेशियो जो है हमें अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकाल के देता है। अब ये जो रिपोर्ट आई थी NSO की, इसमें सारे इंडिकेटर्स मार्जिनली बेटर हुए हैं, इन the sense कि जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है that has increased. Number याद रखना ज़रूरी नहीं है, वो काम का नहीं है, बस ये याद रखना ये बढ़ा है। फिर है वर्किंग पॉपुलेशन रेशियो, तो ये भी अगेन बढ़ा है। और जो हमारा अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो मार्जिनली डिक्रीज़ किया है, which is a good thing कि अब हमारी कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट कम ही होना चाहिए, यही हम चाहते हैं। तो इतना ही था इसमें जाने लायक, बाकी और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चलते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है innovation, skill development and entrepreneurship. तो उसमें वोकेशनल एजुकेशन से रिलेटेड एक रिपोर्ट था जो कि नीति आयोग ने निकाला था, तो इसलिए ये जो टॉपिक है न्यूज़ में, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो वोकेशनल एजुकेशन इन इंडिया है, इंडिपेंडेंट इंडिया में कोठारी कमीशन जो था उसने एम्फेसाइज किया था कि हमारा जो हायर स्कूल लेवल है उस पर हमें वोकेशनल कोर्सेज के थ्रू एजुकेशन को डाइवर्स करना चाहिए। उसके बाद बहुत सारे और कमिटीज़ आई, इनफैक्ट जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है 1986 की, और अभी रिसेंटली जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020 का, उसके अंदर भी बोला गया है कि हमें फोकस करने की ज़रूरत है ऑन वोकेशनल एजुकेशन। इसके अलावा एक रिपोर्ट है या एक असेसमेंट था National Institute of Open Schooling, उसमें ऐसा बोला गया हमारी जो 2% जो टोटल पॉपुलेशन है between age 15 to 29 years have received formal vocational training. तो आप समझ सकते हो 2% कितना कम नंबर है। अगर आप और कंट्रीज से इसे कंपेयर करोगे लाइक साउथ कोरिया एक्सेट्रा, तो वहाँ पे ये नंबर 95% है कि 95% people have received formal vocational training over there, but India the number is as marginal as 2%, right. तो इसलिए ये चीज़ जो है थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे। नेक्स्ट स्कीम्स इससे रिलेटेड आपको पता ही है, जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है, ये हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। उसके अंदर रिकग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसमें जो लोग पहले से सीखे हुए हैं काम इनफॉर्मल तरीके से, उनको सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करें ताकि वो इजीली कहीं पे भी जॉब के लिए अप्लाई कर सके। ठीक है, this is all you need to know about this. Related news में जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है हमारी 2020 का, उसके अंदर क्या बोला गया वोकेशनल एजुकेशन से रिलेटेड पॉइंट हमें पता होना चाहिए। तो इसमें बोला गया था कि at least 50% of the learners going through the school and higher education shall have exposure to vocational education, right. ये टारगेट रखा गया था NEP के अंदर, सो ये याद रखना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट is agriculture. तो इसमें पहला है Fertiliser Sector in India. तो अभी Ministry of Chemical and Fertiliser ने लॉन्च किया प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना। तो ये उर्वरक जो है फर्टिलाइज़र के लिए इस्तेमाल होता है। तो अब one nation one fertilizer scheme हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। तो one nation one ration card देखा, वन नेशन वन ग्रिड भी देखा हम लोगों ने, और अब ये वन नेशन वन फर्टिलाइज़र देख रहे हैं। तो ये वन नेशन वन फर्टिलाइज़र जो प्रोग्राम है, इसके अंदर एक भारत ब्रांड नाम से हम फर्टिलाइज़र को सेल करेंगे। तो जितनी भी कंपनीज़ है जो कि गवर्नमेंट के मैंडेटेड इस फ्रेमवर्क में आते हैं, तो वो ये भारत ब्रांड का इस्तेमाल कर सकती है। तो याद रखना, इस स्कीम के अंदर जो सब्सिडाइज सॉइल न्यूट्रिएंट्स हैं लाइक यूरिया, डाइअमोनियम फॉस्फेट और म्यूरिएट ऑफ पोटैश, इसके अलावा जो NPK का जो कॉम्बिनेशन होता है वो मार्केट किया जाएगा under the single brand name Bharat. तो आपको पता है ये जो NPK होता है ये होते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो कि प्लांट को डेफिनेटली ही चाहिए होता है, इसके बिना तो प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएगा प्रॉपरली। तो इन NPKs के ऊपर यूरिया जो है वो N से रिलेटेड है, डायअमोनियम फॉस्फेट जो है वो फॉस्फोरस से रिलेटेड है, और K मतलब पोटेशियम, ये म्यूरेट ऑफ पोटाश से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये तीनों मिनरल इसके अंडर कवर हो जाते हैं। तो ये अब एक सिंगल ब्रांड नेम के अंडर बेचे जाएंगे जिसका नाम होगा भारत। फिर इसके अंदर पैकेजिंग जो है, बैग्स जो है वो भी एकदम यूनिफॉर्म होंगे, क्योंकि हम वन नेशन वन फर्टिलाइज़र बनाना चाह रहे हैं, इसलिए एक सिंगल पैकेज होगा, एक सेम टाइप का। डिज़ाइन भी दिया हुआ है क्या डिज़ाइन होना चाहिए, तो उतना हमारा काम का नहीं है, बट एनीवेज देख लेना, कहीं PCS वगैरह में पूछ ले। तो भारत ब्रांड नेम के अंदर जो 2/3 जो फ्रंट है फर्टिलाइज़र के पैकेट का, वो PM लोगो, PM BJP जो लोगो है उससे कवर्ड रहेगा, ठीक है, जो स्कीम हम लोगों ने देखी। बाकी 1/3 के ऊपर जो है बाकी इन्फॉर्मेशन आप डाल सकते हो, राइट, जैसे किसने मैन्युफैक्चर किया है उससे रिलेटेड कोई भी और डिटेल है तो आप डाल सकते हो बाकी 1/3 एरिया में। बाकी जो 2/3 एरिया उसके अंदर वो PM BJP का जो लोगो है और जो भारत नेम है वो लिखा रहेगा, राइट। अब एक और इससे रिलेटेड न्यूज़ है which is प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रास। तो इसके अंदर हम लोग डेवलप करें 3.25 lakh fertiliser shop across the country. तो याद रखना मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और फर्टिलाइज़र ये फर्टिलाइज़र शॉप्स को एस्टैब्लिश करने का काम करेगा, तो ये चीज़ याद रखना। अब फर्टिलाइज़र सेक्टर की हम बात करें, वैसे हम लोग ये चीज़ देख चुके हैं बट एक बार वापस से रिवाइज कर लेते हैं। तो इंडिया जो है सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है फर्टिलाइज़र का after China, third largest producer है and one of the largest importers है इन फर्टिलाइज़र्स का। और फर्टिलाइज़र जो है फिर हमारे जो 8 कोर इंडस्ट्रीज़ है उसके अंदर भी आते हैं। हम लोगों ने देखा था 8 कोर इंडस्ट्रीज़ के लिए हम लोगों ने एक निमोनिक याद किया था, फर्न्स CCC, तो है वो नाम तो पता ही होगा, निमोनिक करके आप जल्दी इनको रिकॉल कर सकते हो, ठीक है। तो 3 बेसिक टाइप के फर्टिलाइज़र हम लोगों ने देख लिया, यूरिया, पोटाश और जो फॉस्फेट था DAP, उनको देख लिया। इंडिया के अंदर हम लोग यूरिया का जो प्रोडक्शन है वो 70% प्रोडक्शन कर लेते हैं डोमेस्टिक, बाकी 30% जो है हम इंपोर्ट करते हैं। लेकिन जो पोटाश वाला जो है म्यूरेट ऑफ पोटाश, वो 100% इम्पोर्ट से फुलफिल होता है because हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है उसके रिलेटेड। नेक्स्ट, ये जो पूरा फर्टिलाइज़र सेक्टर है ये रेगुलेटेड है, गवर्नमेंट रेगुलेट करती है इसको through different acts like finance fertiliser movement control order 1973 under the essential commodities act 1955, right. तो ये याद रखना, मैं इतना जानने लायक है। और आपको पता है जो भी यूरिया के ऊपर सब्सिडी दी जाती है ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम के अंदर आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ये सब्सिडी प्रोवाइड करता है। और इसके अंदर जितने भी फार्मर्स हैं जो कि जाके किसी शॉप से जो कि रजिस्टर्ड है फर्टिलाइज़र शॉप से परचेज़ करते हैं, जिसके पास ई उर्वरक पोर्टल है, जैसी एंट्री उसके ऊपर होती है तो फार्मर को जितना रेट पे दिया गया है ये फर्टिलाइज़र और जो कंपनी ने जो उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट है उसके बीच में जो गैप है वो गवर्नमेंट फिर उसको पे कर देती है कंपनी को। तो याद रखना अभी लेटेस्ट तरीका यही चल रहा है कि डायरेक्ट कंपनी को पे कर देती है गवर्नमेंट। तो याद रखना ई उर्वरक पोर्टल पे पहले उन्हें रजिस्टर होना पड़ता है, तभी ट्रांजैक्शन के अंदर जो पैसा है वो मिलेगा तो जो कंपनी है उसको, और जो फार्मर है उसको सब्सिडाइज रेट पे वो फर्टिलाइज़र मिलेगा। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट।
तो this is about the agriculture export. तो अभी अपेडा ने रिकॉर्ड हाई जो नंबर्स है वो टच किए हैं in terms of agriculture export. तो यहाँ पे हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि इंडिया जो है एमर्ज किया as the net exporter of farm products, और सबसे ज़्यादा हमने एक्सपोर्ट क्या किया इसके अंदर, तो हमने किया राइस, फिर किया शुगर, फिर किया स्पाइसेस, जो कि जनरली यही रेशो भी रहता है, और बाकी फिर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देख लेना buffalo meat, raw cotton, wheat और फ्रूट्स वेजिटेबल में हम लोगों ने अच्छे खासे क्वांटिटी में एक्सपोर्ट किए। ओवरऑल बात करें हमारा जो टोटल मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है उसका 11%, आप समझ सकते हो कितना हाई हो गया कि वो फार्म से आ रहा है। और सबसे ज़्यादा हमने एक्सपोर्ट किसको किया, तो हमने एक्सपोर्ट किया है यूएसए को फर्स्ट पे, फिर बांग्लादेश को और फिर चाइना को, राइट। तो ये टॉप 3 कंट्रीज़ है जिन्होंने हमने हमारा जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो एक्सपोर्ट किया। और रीज़न आपको पता ही है, रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से बहुत सारी चीज़ों का शॉर्टेज हो गया था, तो वहाँ पे इंडिया ने उस शॉर्टेज को फुलफिल करने के लिए अपना जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट के अंदर जो हमारे पास पब्लिक स्टॉक के अंदर था ना, एफसीआई के अंदर जो सामान था वो भी इनफैक्ट सीरियल्स वगैरह वो निकाले थे, ठीक है। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट कुछ की टर्म्स देख लेते हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड। तो पहला है breed wise and report of livestock and poultry. तो ये 20th live stock census था जो कि Union Ministry of Fisheries, Animal Husbandry और डेयरिंग कंडक्ट कर रहे थे। तो ये कंडक्ट किया जा रहा था, मतलब इसमें जो ब्रीड को रिकग्नाइज करने का जो काम था वो कराया जा रहा था by the National Bureau of Animal Genetics Resources. तो कोई बता सकता है ये इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, एनीबडी? तो इंडिया में ही है, ये चीज़ याद रखना, ये करनाल में है, ठीक है। और इस एनिमल को पी से मतलब प्लांट से अगर हम रिप्लेस करते हैं तो वो दिल्ली में हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें रिपोर्ट में ये बोला गया कि हमारे पास जो एग्जॉटिक और क्रॉस ब्रीड एनिमल्स है या जो कैटल है वो 26% है, यानी हर 4 में से एक जो कैटल है वो या उससे ज़्यादा जो है वो हमें एग्जॉटिक या क्रॉस ब्रीड वेराइटी का मिल जाएगा। बाकी जो 73% के आसपास जो है हमारा इंडिजीनियस और नॉन डिस्क्रिप्ट कैटल से आता है। इंडिजीनियस ब्रीड पता होनी चाहिए, तो यहाँ पे इंडिजीनियस ब्रीड के बारे में लिखा है गिर, लखीमी, सहीवाल, ये गाय की ब्रीड है, ठीक है, तो ये पता होनी चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं जे फॉर्म पे। तो पंजाब इंडिया का पहला स्टेट बन गया जो कि फार्मर्स को प्रोवाइड करेगा डिजिटाइज फॉर्म जे। इसके थ्रू जितनी भी प्रोक्योरमेंट करते हैं, मतलब प्रोक्योरमेंट मंडीज़ में होती है, उसके बदले में ये डिजिटाइज जे फॉर्म दिया जाएगा फार्मर्स को। इसके थ्रू वो ईजिली अपना जो इनकम टैक्स के अंदर रिबेट मिलता है उन्हें एग्रीकल्चर के ऊपर, वो सब जो चीज़ें हैं वो ले सकते हैं, राइट। या इसके बदले वो फाइनेंस रेज कर सकते हैं, बैंक के अंदर एज ए स्टेटमेंट उसे यूज़ कर सकते हैं ये दिखाने के लिए कि वो कमा रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना जे फॉर्म जो है ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस से जो सेल होती है APMC मंडी में उससे रिलेटेड है और फार्मर को एक सेल रिसिप्ट की तरह तौर पे दिया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है ट्रैक्टराइजेशन। तो ये एक National Council of Applied Economic जो रिसर्च है उसने इंडिया को एक रिपोर्ट निकाला था जिसमें ये बोला गया था कि इंडिया को हम लोग जो है ग्लोबल पावर हाउस बनाएंगे on farm machinery industry, right. तो ये रिपोर्ट का नाम था और इसके अंदर ये हाईलाइट किया गया कि इंडिया का जो फार्म मैकेनाइजेशन है ये ट्रैक्टर से डोमिनेटेड है, यानी हम ट्रैक्टर पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं, बट जो non tractor based machinery development है वो अभी बहुत पीछे है, तो उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो this is about the topic. आगे चलते हैं, नेक्स्ट है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन सिस्टम। ये ज़्यादा काम का नहीं है, बस इसमें ये देख लेना। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर ने एक MOU sign किया डिजिटल ग्रीन एंटरप्राइज के साथ to build a national level digital extension platform. तो इसके अंदर एक लाइब्रेरी क्रिएट की जाएगी, multi curated format, multi lingual content, जिसके थ्रू एग्रीकल्चर एक्सटेंशन जो प्रैक्टिसेस होती हैं लाइक एनिमल रेयरिंग वगैरह, उन सबको प्रमोट किया जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, Next climate smart varieties of wheat. तो इसके अंदर ये वैसे हम लोग पहले देख चुके हैं, तो बस इसमें इतना ही याद रख लेना। ये नाम जो है HD 3410 और HD 3385, ये जो बेसिकली वीट की एक वैरायटी है जो कि क्लाइमेट रेजिलिएंट है, थोड़ी सी शॉर्ट है, और जो हम लोगों ने एक लॉजिंग प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया था वो इनके अंदर नहीं होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट इंडस्ट्री पार्ट है। तो उसमें टेक्निकल टेक्सटाइल हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। वैसे इसमें जो नया एडिशन जो आया है इस नेशनल टेक्सटाइल मिशन के अंडर वो पता होना चाहिए, because ministry of textile ने अभी रिसेंटली दो गाइडलाइंस इशू किए हैं इस प्रोग्राम के अंडर। पहला है enabling of academic institute in technical textile for private and public institute, and second is grant for internship support in technical textile. तो नाम से क्लियर हो जा रहा है कि गवर्नमेंट टेक्निकल टेक्सटाइल के अंदर इन्वॉल्व जो भी कंपनीज है उनके अंदर जो लोग इंटर्नशिप करने आते हैं उसको लिए गवर्नमेंट जो है पैसा प्रोवाइड करेगी। तो जितने भी इंजीनियरिंग कर रहे हैं students in the technical field, in the technical textile field, वो लोग को ये इंटर्नशिप के अंदर गवर्नमेंट जो है पैसा प्रोवाइड करेगी ताकि इस एरिया के अंदर स्किल बिल्डिंग हो सके, राइट। तो इतना ही है इसमें जानने लायक, बाकी हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं तो we don't have to discuss it any more. आगे नेक्स्ट चलते हैं which is the infrastructure sector. तो इसमें पहला है Inland Waterways in India. तो अभी प्राइम मिनिस्टर ने अनवेल किए थे 1000 crore of projects to increase trade, transport, tourism in the eastern India. तो इसलिए जो टॉपिक है Inland Waterways वाला ये न्यूज़ में आ जाता है। तो आगे जाने से पहले एक प्रोजेक्ट को देख लेते हैं, जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट, जिसके अंडर ये हमारे जो वाटरवेज हैं इसको पॉपुलर एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की तरह पेश किया जा रहा है और जो नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए Inland Waterways है उनको प्रमोट करने के लिए वो भी दिया जा रहा है इसके अंदर। तो ये जो जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट है इसको इम्प्लीमेंट करेगा Ministry of Port Shipping and Waterways plus जो Inland Waterways Authority of India है वो, प्लस उसको वर्ल्ड बैंक से सपोर्ट मिल रहा है। तो ये तीन एंटिटीज़ जो हैं ये इन्वॉल्व है इस जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट में, तो ये चीज़ याद रखना। और इसके अंदर हम डेवलप करें वाटरवेज को, तो इसमें जो हमारा वाटरवे 1 है जो कि आपको गंगा के क्रॉस देखने को मिल जाता है, तो वहाँ पे हम वाराणसी से लेके हल्दिया, तो हल्दिया आपको पता है वेस्ट बंगाल के अंदर आता है, तो वहाँ तक जो है हम एक लार्ज वेसल के लिए हम मूवमेंट बनाने के लिए जो है उसको डेवलप कर रहे हैं। इसके अंदर आपको पता होना चाहिए ये जो नेशनल वाटरवे 1 है इसके अंदर हम लोग तीन जो है मल्टी मॉडल टर्मिनल्स बना रहे हैं, जिसमें से एक जो हमें हल्दिया पोर्ट के ऊपर देखने को मिलेगा, उसके बाद साहिबगंज और वाराणसी में देखने को मिलेगा। तो वाराणसी आपको पता है यूपी में हो गया। कोई बता सकता है साहिबगंज कहाँ पड़ता है, कौन से स्टेट के अंदर है? Anybody?
Bihar.
This is Jharkhand. ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना। इन एरियाज़ के अंदर ये कहाँ कहाँ ये multi modal projects, multi modal terminals जो है वो लोकेटेड है, लोकेशन पता होना चाहिए। हल्दिया, साहिबगंज और वाराणसी रहेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। कुछ और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स थे but I don't think UPSC के पर्सपेक्टिव से काम किया हमारे, बस इन जनरल देख लेना, आप पीसीएस वगैरह दे रहे हो तो पता होना चाहिए। एक मैरीटाइम स्किल डेवलपमेंट सेंटर जो था वो गुवाहाटी में खोला गया था, जिसके अंदर हम इससे रिलेटेड जो भी वाटरवेज से रिलेटेड जो भी स्किल बिल्डिंग करनी है ह्यूमन रिसोर्सेज की वो करेंगे। नेक्स्ट फाउंडेशन स्टोन जो है वो ले डाउन किया for a ship repair facility at the Pandu terminal in Guwahati. तो ये याद रखना पांडु टर्मिनल गुवाहाटी के अंदर है। आगे चलते हैं, तो थोड़ा सा ये वाटरवेज का देख लेना कौन कौन से वाटरवे कहाँ हैं। तो हमारे इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट वाटरवे जो है वो वाटरवे 1 है, 1620 किलोमीटर्स का इसका लेंथ है। इसमें गंगा भागीरथी जो रिवर्स है, भागीरथी हुगली वगैरह, ये सब इसमें इंक्लूडेड हो जाते हैं। और हल्दिया से प्रयागराज तक का ये लिंक है। तो आपको पता है हल्दिया जो है वो वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है और प्रयागराज यूपी में है, तो वहाँ से ये लिंक एस्टैब्लिश होता है। फिर नेक्स्ट है नेशनल वाटरवे 2, तो ये 891 किलोमीटर का है और ये ब्रह्मपुत्रा वाला जो स्ट्रेच है वहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर नेशनल वाटरवे 3, तो ये थोड़ा सा यूनिक है because generally जितने भी वाटरवेज हम पढ़ते हैं उसमें रिवर से एसोसिएट करते हैं, बट ये कैनल से एसोसिएटेड है और ये आपको केरला रीजन के अंदर देखने को मिलती है। तो याद रखना वेस्ट कोस्ट कैनल Champakara canal and Udyog Mandal canal, ये मिलके एक नेटवर्क है जो कि 205 किलोमीटर्स लेंथ है इसका। तो ये नेशनल वाटरवे 3 है। इसके बाद नेशनल वाटरवे 4 जो है वो कृष्णा रिवर के ऊपर पड़ता है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। और फिर बाकी और भी छोटे मोटे हैं तो उतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। बस ये याद रखना टोटल हमारे पास Inland Waterways जो है वो 111 है, राइट। और ये नेशनल वाटरवे एक्ट के अंदर डिक्लेयर किया गया था कि कंट्री के पास 111 वाटरवेज हैं। अब वाटरवेज को प्रमोट करना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि एक तो ये ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट होते हैं, कम फ्यूल में ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर सकते हैं और एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होते हैं, ठीक है। सो इसलिए हम लोग वाटरवेज प्रमोट करना चाह रहे हैं। अभी करंट स्टेटस की बात करें तो इंडिया का जो वाटरवे का जो ट्रांसपोर्ट है वो ओनली 0.5% है of the total transport, whereas in countries like Netherland ये 42% है, चाइना में ये 8.7% है। तो इंडिया उनमें बहुत पीछे है, बहुत बहुत ज़्यादा पीछे है, राइट, वाटरवेज के अंदर। तो इसलिए इसको बढ़ाने की ज़रूरत है और इसीलिए ये जल विकास मार्ग जो प्रोजेक्ट है ये रन किया जा रहा है, राइट। आगे चलते हैं, next is digital public infrastructure. तो अभी ये जो वैसे ये वाला आर्टिकल हम लोगों ने साइंस एंड टेक का जो पीटी था उसमें डिस्कस किया था, बट एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। तो ये न्यूज़ में इसलिए ये डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर because जो बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट है उन्होंने एंडोर्स किया इंडिया का जो डेटा एम्पावरमेंट प्रोटेक्शन आर्किटेक्चर है, which is DEPA। Data empowerment protection architecture जो है ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है, यानी यहाँ पब्लिक और प्राइवेट एफर्ट देखने को मिलेगा हमें और इसके थ्रू इम्प्रूव डाटा गवर्नेंस किया जाएगा। सो जनरली जितने भी डेटा से रिलेटेड या जो भी फंक्शनरीज हैं डेटा से रिलेटेड जो कि यूज़र्स का डाटा इकट्ठा करते हैं, तो वहाँ पे ये चीज़ लगेगा और यहाँ पे जो यूज़र है उसके पास ये कंसेंट है या अथॉरिटी है कि वो अलाउ कर सकता है कि थर्ड पार्टीज उसका जो डाटा है उसको यूज़ कर सकते हैं आफ्टर his own consent, ठीक है, at and on his own terms. तो ये इसमें इम्पोर्टेंट है हमारे लिए जाना, तो इसको याद रखना कि जो यूज़र है उसके पास कंसेंट रहेगा कि वो अलाउ कर सकता है थर्ड पार्टीज़ को कि वो उसका डाटा यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये जो DEPA है ये एक फर्स्ट एप्लीकेशन जो है वो बनाया गया है फाइनेंशियल सेक्टर में और ये फाइनल लेयर की तरह बनेगा ऑफ the India stack. तो इंडिया स्टैक पता है आपको एक सेट ऑफ APIs है। APIs आपको पता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। ये बेसिकली एक ऐप दो ऐप्स के बीच में इंटरकनेक्शन जो है वो इसके APIs के थ्रू एस्टैब्लिश होता है। तो एग्जाम्पल आप देख सकते हो, आप ऊबर ऐप चलाते हो, उसके अंदर मैप जो है वो गूगल मैप का इस्तेमाल हो रहा है। वो कैसे हो पा रहा है कि गूगल मैप ने अपनी एक API बनाई हुई है जिसे ऊबर जो है वो यूज़ कर रहा है। तो इस तरीके से कनेक्शन एस्टैब्लिश होता है। तो जितने भी आप देखते हो, जैसे कोविड का रजिस्ट्रेशन हो गया कोविन ऐप के ऊपर, तो आप जाते हो वहाँ पे अपनी डिटेल डालते हो, आधार कार्ड डालते हो और आपकी उससे रिलेटेड जितनी भी डिटेल है वो सब आ जाती है, राइट। तो पॉसिबल क्यों है? Because API मिली हुई है उनको। तो फाइनल लेयर जो ये DEPA बनेगा उसके थ्रू यूज़र के पास ये पावर रहेगी कि वो अप्लाई कर सकता है कि कौन सी किसको उसका जो डाटा है वो सप्लाई किया जा सकता है, ओनली आफ्टर his consent. तो इसलिए BIS ने इसको एंडोर्स किया है, तो इसलिए ये चीज़ न्यूज़ में है। बाकी आप बेसिक डिटेल्स जानते हुए वो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं इसके बारे में। तो याद रखना बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट ये बेसल स्विट्ज़रलैंड में आता है और जितने भी वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट सेंट्रल बैंक्स हैं या रिजर्व बैंक्स हैं वो सब इसके पार्ट या शेयर होल्डर्स हैं, including India's Reserve Bank of India is also share holder of this BIS। तो ये याद रखना। आगे चलते हैं डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इसमें आपको पता है गवर्नमेंट या जो पब्लिक एंटिटीज से रिलेटेड जो भी डेटा होता है जहाँ पे भी स्टोर होता है उसको हम डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं। और ये जो डाटा है ये डिजिटल गवर्नेंस में और पब्लिक गुड के लिए यूज़ होना चाहिए। तो this is all you need to know about it. आगे चलते हैं, नेक्स्ट कुछ की रिपोर्ट्स देख लेते हैं। तो ये most of these reports we have already studied जब हम लोगों ने PT किया था, बस एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो पहला इसमें fostering effective energy transition report, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है ये रिपोर्ट को। और ये रिपोर्ट जो है ये इसकी खुद की एक और दूसरी रिपोर्ट है which is the energy transition index framework. उसके बेसिस पे ये वाला जो रिपोर्ट है ये डेवलप करता है, राइट। तो इसमें इतना ही जानने लायक है, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। Next is global risk report. So इसमें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अगेन ये जो रिपोर्ट है वो निकालता है। इसके अंदर 5 कैटेगरीज ऑफ रिस्क हैं which is economic, environmental, geopolitical, societal, technological. इसके बेसिस पे कंट्रीज़ को जो है एसेस किया जाता है, राइट। आगे चलते हैं, next is global economic prospect report. ये वर्ल्ड बैंक निकालता है। ये इसकी एक फ्लैगशिप रिपोर्ट है। इसके अंदर एग्जामिन किया जाता है जो ग्लोबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट और प्रोस्पेक्ट्स हैं relating to emerging and developing markets. तो इतना ही है, इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है because generally सारा जो डेटा है वो थोड़ा सा नेगेटिव मिलेगा because of the Russia Ukraine crisis, right. Next चलते हैं world economic situation prospect report. तो ये UNDESA जो है इसको निकालता है और इस रिपोर्ट के अंदर UNCTAD जो है वो भी इनको हेल्प करता है। तो ये याद रखना। इसमें बस यही बोला है वर्ल्ड का जो आउटपुट ग्रोथ है वो that is projected to decelerate. तो अगेन वही वाला बात जो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि सब रिपोर्ट जो है ज़्यादातर कुछ ना कुछ नेगेटिव ही बता रहे हैं because of Russia Ukraine crisis, right. Next is world economic outlook. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फ्लैगशिप रिपोर्ट है जो कि IMF निकालता है और ये हर साल 2 बार निकाली जाती है। तो ट्वाइस एवरी ईयर ये रिपोर्ट रहती है, अप्रैल और अक्टूबर में। तो ये चीज़ याद होनी चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं मिसलेनियस के ऊपर। तो पहला है इसके अंदर central committee on pharma marketing. तो एक 5 मेंबर कमेटी बनाई गई है अंडर VK Paul जो कि नीति आयोग के मेंबर है। तो ये रिव्यू करेगी फार्मा की जो मार्केटिंग प्रैक्टिसेस है उसको। तो बस इससे ज़्यादा इसमें ज़्यादा डिटेल जाने की ज़रूरत नहीं है। ये जो डोलो वगैरह वाला केस आपने सुना ही होगा, उसके बाद थोड़ा सा ये पूरा जो टॉपिक था न्यूज़ में था, तो इसलिए एक कमेटी का नाम याद रखना, VK Paul committee, drug pricing से या उसकी मार्केटिंग से रिलेटेड है।
Next, domestic systematically important bank DSIBs। तो ये जो स्टेटस है ये कुछ ऐसे बैंक्स को दिया जाता है जो कि इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो फेल हो गए तो पूरा का पूरा इकोनॉमी जो है हमारा कोलैप्स कर जाएगा। तो ऐसे बैंक्स के लिए ये जो स्टेटस है ये दिया जाता है और RBI जो है इसके अंदर ये स्टेटस प्रोवाइड करता है बैंक्स को। तो टोटल जो 3 बैंक्स है जो पहले भी इस लिस्ट के अंदर डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक थे, वही सेम जो बैंक्स है वो वापस इस DSIB के अंदर आए हैं। तो याद रखना SBI, ICICI bank और HDFC इसके अंदर आते हैं। तो क्राइटेरिया आप लोगों को पता ही होगा कि 2% अगर नेशनल GDP का इनके एसेट हैं, asset in the sense loan provide कर रखे हैं 2% ऑफ the GDP, तो उसको हम क्लासीफाई करेंगे एज डोमेस्टिकली या डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स। इसी लाइन्स पे हम लोग NBFC भी क्लासीफाई करने की कोशिश करें, राइट, ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट है परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। तो ये एक इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होता है जिसके अंदर जितने भी कंपनीज के जो मैनेजर्स होते हैं उनसे सर्वे किया जाता है और उनका आउटलुक पूछा जाता है। तो अगर 50 से ऊपर ये इंडेक्स है तो ये एक्सपेंशनरी बताता है कि इकोनॉमी जो एक्सपैंड कर रही है। अगर 50 से नीचे तो ये बताता है कि जो इकोनॉमी है वो रिसेशन के अंदर है या कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, राइट। तो इतना ही था इसमें जानने लायक। With that we are done with the economy part. किसी को कोई डाउट कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो।